मुख्यमंत्री कमलनाथ सरकार की अध्यक्षता में होने वाली कैबिनेट की अहम बैठक हुई संपन्न। इन अहम प्रस्तावों पर लगी मोहर। तो स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब न्यूज़ चैनल में और मैं हूं आपका ज्ञान मित्र Kuldeep pandey. दर्शकों, आज के वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं मध्यप्रदेश के मुख्यमंत्री कमलनाथ सरकार की अध्यक्षता में होने वाली कैबिनेट की अहम बैठक संपन्न हो गई है और इन अहम प्रस्तावों पर मोहर लगी है। क्या है पूरी जानकारी जानने के लिए इस वीडियो को अंत तक अवश्य देखें और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, इस तरह का अपडेट न्यूज़ सबसे पहले प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन दबा दें, जिससे इस तरह का अपडेट न्यूज़ आप तक तुरंत पहुंच पाए और आप उनसे लाभान्वित हो सके। चलिए दोस्तों, अपने से शुरू करते हैं आज का विषय, जान लेते हैं पूरी कैबिनेट की अहम जो प्रस्ताव पारित हुए हैं उनको विस्तार से। दोस्तों, आपको बता दें कैबिनेट बैठक में ओबीसी को 27 प्रतिशत आरक्षण को मंजूरी मिल गई है और और साथ ही इन प्रस्तावों को भी मिली है मंजूरी। दोस्तों, मुख्यमंत्री कमलनाथ की अध्यक्षता में कम मंत्रालय में हुई कैबिनेट की बैठक, अहम बैठक संपन्न हो गई है और कई कई महत्वपूर्ण प्रस्तावों पर मोहर लगी है। कमलनाथ कैबिनेट ने ओबीसी को 27 प्रतिशत आरक्षण देने के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। विधानसभा में विधेयक लाकर इसको कानून की शक्ल दी जाएगी। वहीं मोटर व्हीकल एक्ट में संशोधन किया गया है। सीधी भर्ती से भरे जाने वाले पदों के लिए भी अधिकतम आयु सीमा 40 वर्ष करने के आ, करने समेत कई बड़े फैसले कैबिनेट की बैठक में लिए गए हैं। कैबिनेट की बैठक में लिए गए फैसलों की जानकारी जनसंपर्क मंत्री पीसी शर्मा ने दी है। उन्होंने बताया है कि ओबीसी वर्ग को 14 से बढ़ाकर 27 प्रतिशत आरक्षण देने के प्रस्ताव को कैबिनेट ने मंजूरी दे दी है। इसको लेकर विधानसभा में विधेयक लाया जाएगा। वहीं इस मामले में पर बीजेपी पर आरोप लगाया गया है कि कुछ लोग जबरदस्ती इस फैसले पर लेकर भ्रम फैला रहे हैं। बैठक में कुछ कुष्ठ रोगियों के साथ भेदभाव का प्रस्ताव समाप्त कर दिया गया है। अब सार्वजनिक स्थानों पर कुष्ठ रोगियों के साथ समानता का बर्ताव होगा। कुष्ठ रोगियों को सार्वजनिक स्थानों पर रोकने के प्रावधान उन्नीस सौ उनचास से लागू था। वहीं विधि विभाग में part time editor, chief editor और रिपोर्टर्स का मानदेय बढ़ाया गया है। सीनियर एडवोकेट इस काम के लिए नियुक्त किए जाएंगे। मोटर व्हीकल एक्ट की बात करें तो मोटर व्हीकल एक्ट में संशोधन किया गया है। प्रदेश में 9 जिलों में आदिम जाति और अनुसूचित जाति छात्रावास बनाने को मंजूरी मिल गई है। मोटरयान कराधान एक्ट में बड़ा बदलाव किया गया है। 2014 से पहले रिटायर रजिस्टर्ड वाहनों को एक मुफ्त लाइफ टाइम टैक्स की सहूलियत दी गई है। वहीं ग्रीन व्हीकल्स पर टैक्स की दर घटा दी गई है। 20 लाख रुपए से ज़्यादा कीमत के वाहनों पर टैक्स बढ़ा बढ़ाकर 14 फीसदी किया गया है, अर्थात 20 लाख रुपए से ज़्यादा के जो वाहन है उन पर 14 प्रतिशत टैक्स बढ़ गया है।
जमा करने के बाद लाइफ टाइम टैक्स नहीं लगेगा। अभी तक हर साल टैक्स लेना पड़ता है। इस फैसले से 400 करोड़ की आय होने का अनुमान जताया गया है। बच्चों की यूनिफॉर्म राशि सीधे खाते में अब 600 रुपये मिलेगी। तो सरकारी स्कूलों के बच्चों को यूनिफॉर्म की रकम सीधे बच्चों के अकाउंट में ट्रांसफर करने की मंजूरी दी गई है। बच्चों की यूनिफॉर्म के लिए मिलने वाली राशि 400 रुपये से बढ़ाकर 600 रुपये कर दी गई है। महिला स्वयं सहायता समूह सभी सरकारी विभागों की यूनिफॉर्म बनाएगी और पुलिस, कोटवार और स्कूली बच्चों की यूनिफॉर्म सप्लाई करने का काम मिलेगा। स्कूल शिक्षा विभाग विभाग जाने वाली स्कूल यूनिफॉर्म मामले पर जनसंपर्क मंत्री ने आ, कहा है कि इस साल यूनिफॉर्म के लिए पिछले साल के बराबर राशि छात्रों को दी जाएगी। स्वयं सहायता समूह को भी काम मिले इसका ध्यान भी रखा जाएगा। अगले साल से पूरी परियोजना बनाकर काम किया जाएगा। नर्मदा संकुल परियोजना शिकायत निवारण में संविदा नियुक्ति को मंजूरी दी गई है। सभी जिलों में संविदा डाटा एंट्री ऑपरेटर के पद जारी करने को मंजूरी मिल गई है। पहले से काम कर रहे एन एम ओ को नियुक्ति में प्राथमिकता दी जाएगी। सिंचाई प्रबंधन एवं कृषक भागीदारी समिति का कार्यकाल छः महीने बढ़ा दिया गया है। इस प्रकार से इस कैबिनेट आज की कैबिनेट की बैठक में इतने ही निर्णय लिए गए जिसके विषय में हमने आपको विस्तार से अवगत कराया। आशा करते हैं दर्शकों आपको हमारा आज का विषय अवश्य पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो लाइक करें और अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करें ताकि सभी इस कैबिनेट की बैठक से अहम निर्णयों के बारे में जान सकें। और आपके कोई सुझाव हो तो आप हमें कमेंट्स के माध्यम से अवश्य बताएं। आज के इस वीडियो में इतना ही। हम फिर हाजिर होते हैं नए विषय के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।